अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर के अंदर मेटल्स की प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस किया था तो आज के लेक्चर के अंदर हम नॉन मेटल्स की फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे। तो नॉन मेटल्स को जो है ये सॉलिड्स में भी पाई जाती हैं, ये लिक्विड में भी होती हैं और गैशियस स्टेट के अंदर भी ये नॉन मेटल्स पाई जाती हैं। अब इसके बाद क्या है कि ये मेटल्स की तरह ना तो हार्ड होती हैं, ना इनकी शाइन उतनी होती है या लस्टर होती हैं। इनके मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट्स भी मेटल से लो होते हैं और ये बैड कंडक्टर्स होते हैं हीट की और इलेक्ट्रिसिटी की। फॉर एग्जांपल जैसे कि वो इसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ ग्रेफाइट एक ऐसा है जो कि वो हीट और इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है, बाकी सारी नॉन मेटल जो सी हैं वो नॉन कंडक्टर्स हैं। इनको हम अपनी डेली लाइफ के अंदर भी यूज़ करते हैं। जैसे कि अब एयर है, अब एयर की क्या है कि उसके अंदर भी मुख्तलिफ़ गैसेस हैं जो कि नॉन मेटल्स हैं। अब मेटल्स की हमने प्रॉपर्टीज़ देखी है, एयर के अंदर भी क्या है कि वो नॉन मेटल्स हैं। इसी तरीके से जो है वेल्डर जो है फ्लेम यूज़ करते हैं, उसके अंदर भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को यूज़ किया जाता है कटिंग के लिए, वेल्डिंग पर्पसेस के लिए। इसी तरीके से जो है हाइड्रोजन और नाइट्रोजन गैसेस हैं, उनको यूरिया या फर्टिलाइज़र्स की फॉर्मेशन के अंदर यूज़ किया जा रहा है। बनास्पति घी जो आप बना रहे हैं, उसके अंदर भी जो है ऑयल से घी में कन्वर्ट कर रहे हैं, उसके अंदर भी आप हाइड्रोजन गैस को यूज़ करते हैं। इसी तरीके से फास्फोरस को जो है वो मैच इंडस्ट्री के अंदर यूज़ किया जा रहा है, जैसे आप मैच बॉक्स बनाते हैं। इसी तरीके से ऑक्सीजन गैस को हॉस्पिटल्स के अंदर यूज़ किया जा रहा है। कार्बन जो है वो डायमंड के अंदर ज्वेलरी में यूज़ किया जा रहा है, ये कार्बन भी नॉन मेटल है। ग्रेफाइट है, उसको मुख्तलिफ पेंसिल्स बनाने के लिए यूज़ किया जा रहा है, या बाकी जो से सेल्स के अंदर ग्रेफाइट को यूज़ किया जा रहा है। तो इस तरीके से ग्रेफाइट का भी यूज़ हो रहा है। तो डायमंड जो है वो है तो नॉन मेटल, पर सबसे ज़्यादा हार्डेस्ट मेटल जो है वो डायमंड है, और इसकी शाइन भी जो सी ज्वेलरी में सबसे ज़्यादा है, और इसे ग्लास को कट करने के लिए भी इसकी हार्डनेस की वजह से यूज़ किया जाता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, बाकी इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे।